हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। आज मैं आप सभी के लिए जो रेसिपी लेके आया हूँ वो बहुत लोगों ने कमेंट करके बोला था कि घर पे जो हम बच्चों के लिए बूंदी की लड्डू जो बनाते हैं, मार्केट में भी मिलता है या फिर हलवाई की दुकानों पे मिलता है। आपने देखा होगा कि मोटी मोटी बूंदी होती है और उसके लड्डू बनाए होते हैं। तो वही सेम टू सेम मोटी वाली बूंदी जो पाँच नंबर वाली छाननी होती है उसी से हम बनाने वाले हैं मोटी बूंदी के लड्डू। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए
तो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे है, बस अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलती रहे।
तो दोस्तों कुछ लोग पूछते हैं कमेंट में कि जो बची हुई चाशनी है gulab jamun की, Rasgulle की या चमचम की, तो उसको हम क्या करें और उसको हम कैसे यूज़ करें। तो सेम टू सेम इस रेसिपी में, लड्डू की रेसिपी में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि चाशनी से कैसे बनाते हैं लड्डू। और ये देखिए मेरे पास चाशनी है, तो चाशनी से ही हम बनाएंगे। पुरानी चाशनी जो भी पड़ी हो सबको इकट्ठा करके एक बार अच्छे से पका लो, उबाल लो अच्छे से चाशनी को। तो देखिए मैंने इसमें चाशनी डाला है, तो मतलब छः किलो चीनी की चाशनी है ये, जितना मैंने डाला है छः किलो चीनी की चाशनी। और इसमें उसका मैंने आप सभी को बताया था आधा पानी, मतलब कि छः किलो चीनी तो उसका आधा यानी कि तीन किलो पानी। तो तीन किलो से थोड़ा सा कम डाल लेना क्योंकि हमें इसमें चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी चाहिए, मतलब एक तार की चाशनी चाहिए। तो जब तक हमारी चाशनी में उबाल आ रहा है तब तक हम बेसन जो लड्डू वाले होते हैं बूंदी बनाने के लिए उसको हम रेडी करते हैं। तो देखिए मैंने बेसन थोड़ा सा पहले लिया है क्योंकि इसको हम थोड़े बहुत कलर में डेकोरेट करेंगे, दो कलर्स के हम बनाएंगे। देखिए थोड़ा सा मैंने एक कटोरी में लिया है और इसमें डाला है रेड कलर। तो रेड कलर मैंने इसमें थोड़ा सा डाला है और हाँ थोड़ा सा मैंने बेकिंग पाउडर डाल दिया ताकि बूंदी फूलने में कोई प्रॉब्लम ना आए। हाँ जो बेसन है वो मोटा बेसन है, तो यह यही सेम तरीका मैंने दो जगह पे यूज़ किया है। दो जगह मैंने बेसन लिया है और दो कलर्स के में हम इसको डिवाइड कर लेंगे। मतलब देखिए एक मैं ग्रीन बनाऊंगा और एक मैं रेड, तो दोनों को हम सेम पानी डाल के बिल्कुल अच्छे से थिक बैटर रेडी कर लेंगे। देखिए मैंने इसमें पानी डाला और ये जो रेड वाला बेसन है हमारा, यानी कि रेड रेड कलर की बूंदी ये बनेगी। तो इसे बस ऐसे ये डेकोरेशन के लिए है, दो तरह की बूंदी बना रहा हूँ इसमें डेकोरेशन के लिए। बाकी जो मेन पार्ट है वो येलो वाली बूंदी हम बनाएंगे, मतलब जो पीले रंग के लड्डू होते हैं वो हम बनाएंगे। तो ये देखिए दोनों मैंने रेडी कर दिया है इसको अब अच्छे से, ग्रीन और रेड इसको रखते हैं साइड में। आ, अब हम बनाते हैं येलो। तो पीले रंग वाली बूंदी के लिए जो बेसन यूज़ किया जाता है तो वो मोटा बेसन है और बेसन मैंने इतना लिया है जितना आपने चीनी लिया है उसका आधा, यानी कि जितना हमने चीनी लिया तो चीनी हमारी छः किलो है तो उसका मतलब तीन किलो टोटल बेसन मैंने लिया है। जो रेड वगैरह है वो तो सौ सौ ग्राम मैंने बनाया है, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसी में से बना ले। तो मतलब टोटल मैंने तीन किलो बेसन का यूज़ किया है। अब ये बिल्कुल बैटर रेडी है। अब चाशनी में देखते हैं, चाशनी हमारी जो है वो उबल चुकी है, उबाल आ चुका है, उबाल आने वाला है, अभी आया नहीं वैसे। तो इसके ऊपर जो मैंने आप सभी को दिखाया था gulab jamun के छोटे छोटे टुकड़े वगैरह टूट के उसमें चाशनी में बिखरे हुए पड़े थे, तो उसको अब साफ़ करने के लिए क्या करेंगे, देखिए ऐसे जो झाग इकट्ठा हो जाएगा, जब उबाल आने वाला होगा चाशनी में तो झाग इकट्ठा होने लग जाएगा, तो वही झाग आपने निकाल के फेंक देना और वो जो टुकड़े वगैरह होंगे वो झाग में ही होंगे। और हाँ, थोड़ा सा चाशनी को साफ़ करने के लिए हाइड्रो पाउडर इसमें थोड़ा सा डाल दें, क्योंकि gulab jamun में नहीं डाला होता, तो gulab jamun की चाशनी में नहीं डाला होता, इसीलिए मैंने थोड़ा सा डाल दिया। अगर पहले से डाला है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, या दूसरी बार भी डाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बस अब इस चाशनी में हमें कोई भी कलर लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कलर हमने सीधा डायरेक्टली बेसन में ही लगा दिया है, तो अब इसमें कलर डालने की ज़रूरत नहीं है। अब ये बिल्कुल रेडी है। तो इसमें एसेंस वगैरह कोई भी हो तो डाल सकते हो। और चाशनी की थिकनेस आप देख सकते हो, मतलब एक तार की चाहिए, हल्की तार की, बहुत ज़्यादा नहीं, एक पतली तार की चाहिए। देखिए इतना ही हमें चाहिए बस, जितना मैं आपको दिखा रहा हूँ सेम बस। अब गैस बंद कर देते हैं। तो गैस बंद करने के बाद अब हम रखते हैं कढ़ाई। तो कढ़ाई मैंने रखा है भट्टी पे और उसमें एक टीन तेल डालूंगा मैं। यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रहा हूँ। कभी-कभी रिफाइंड और घी मिक्स करके भी बनाया जाता है, लेकिन घी मिक्स किया जाता है गर्मियों के मौसम में। सर्दियों का मौसम है तो उसमें ओनली रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हो। तो अब देखिए, अब गर्म होने के लिए इसको छोड़ दिया, भट्टी को हाई फ्लेम पे ऑन कर दिया। हमारा जो सेटअप है वो रेडी है। तीनों कलर के मैंने बेसन रेडी कर लिए और बाकी जो निकालने के लिए छन्नी पोनी जो भी हमने है रख लिया। और हाँ, ये वाला आपको नहीं दिखाया, ये पाँच नंबर वाला छाननी है जो हमारे पास है। आपने सुना होगा एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर है, बहुत सारे तरह की छाननी आती है। तो एक नंबर जो होता है वो बारीक वाले लड्डू बनाने के लिए जो मोतीचूर के होते हैं वो वाले होते हैं, और दो नंबर वाले जो होता है वो नॉर्मल पीले वाले लड्डू जो होते हैं उनके लिए होता है। और ये पाँच नंबर ये मोटी वाली बूंदी बनाने के लिए होता है। तो ऐसे ही सेम छाननी होती है, तो अलग-अलग तरह की छाननी होती है। हाँ, इस छाननी में क्या है कि इसमें बस हम बेसन ऊपर से डालते जाएंगे और ये अपने आप नीचे गिरेगा, क्योंकि इसको ठोकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो दूसरी चीज़ें होते हैं वो ठोकना पड़ता है। तो इसमें देखिए मैंने ग्रीन वाला डाला है इसमें अभी। अब इसको कोई भी हिलाने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल अपने आप ही ये नीचे गिर जाएंगे तेल में और बिल्कुल गोल गोल बूंदी बनेंगे। तो देखिए बस अब इसको हटाते हैं साइड में और इसको हम अच्छे से धो लेंगे। और हाँ, ये देखिए अब इसको अच्छे से, मतलब तेल गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ना गर्म हो ना तो इसका जो कलर है वो ख़राब हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा ना गर्म हो और ठीक ठाक जैसे पकौड़े बनाते हैं ना घर पे, वैसा सेम गर्म हो बस। और इसको जब हम निकालने, निकालते टाइम हम इसको थोड़ा सा ऐसे दबा के चेक कर लेंगे कि ये जो बूंदी है वो क्रिस्पी है या नहीं। अगर क्रिस्पी है तो निकालें, निकाल के चाशनी में डालें, नहीं है तो और पका लें इसको। अब हमने चाशनी में डाल दिया है इसको, देखिए चाशनी में डालने के बाद हल्का सा इसको छोड़ देना है इसी में और उसके बाद निकालना है। अब हम तब तक रेड वाला भी बना लेते हैं, तब तक चाशनी में पड़ा रहने देते हैं उसको। तो रेड वाला भी सेम तरीके से हम बनाएंगे, रेड कलर का बन जाएगा। और ये जस्ट ओनली दो कलर मैंने बनाए हैं ओनली डेकोरेशन के लिए बूंदी के अंदर। आप ओनली एक ही कलर का भी बना सकते हो, पीला ही बना सकते हो, लाल बना सकते हो, जो कलर आपको पसंद हो बना सकते हो।
तो सेम तरीका ही है। अब इसके बाद इसको भी ऐसे ही निकाल लेंगे हम, जैसे उसको निकाला है इसको भी हम चेक करेंगे कि क्रिस्पी है या नहीं। ये उसको आप हल्का सा हाथ से उंगली से दबा के देखोगे तो आपको पता लग जाएगा क्रिस्पी और ना क्रिस्पी में पता लग जाता है। तो अब इसी को साथ में डाल लेते हैं। अब इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं और उसके बाद इसको हम निकाल देंगे। तो देखिए अब मैंने इसको निकाल दिया है। अब इसको इसलिए निकाल दिया है क्योंकि सारे कलर, तीनों कलर एक ही बार में मिक्स होके अलग उनका जो कलर है वो निकलने ना लग जाए, इसीलिए मैंने निकाल दिया है। अब हम बनाते हैं येलो वाला, क्योंकि अब जितनी भी चाशनी हमारे पास है वो सारा हम येलो कलर, येलो वाली जो बूंदी है वो डाल के इसको चाशनी को अच्छे से सुखाएंगे पूरा। तो अब येलो वाला हमने ज़्यादा बनाया है तो बेसन कम ज़्यादा लग सकता है, उसमें डिपेंड करता है कौन से ब्रांड का यूज़ कर रहे हो और कौन सा बढ़िया बेसन है। जितना बढ़िया बेसन होगा उतना ज़्यादा खाने में स्वाद आएगा ये। तो ये लड्डू बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं और ये ज़्यादा ही सेल किए जाते हैं उससे। तो ये लोगों को भी बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं, हमारी दुकान पे सबसे ज़्यादा बिकते हैं ये। तो देखिए अब ऐसे सेम टू सेम हमने येलो वाला भी बना लिया है जैसे हमने बनाया था, लेकिन इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डाला है तो इसको थोड़ा पकने में ज़्यादा टाइम लगेगा। ज़्यादा टाइम का मतलब ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा, बस हल्का सा इसको एक बार उठा के पलटा और उसके बाद इसको हम देख चेक करके देख लेंगे क्रिस्पी है, बस उठा के इसमें डाल देंगे चाशनी में। तो चाशनी में इसको अच्छे से हम इसको हिला देंगे ताकि चाशनी अच्छे से भर जाए बूंदी के अंदर बिल्कुल। और चाशनी एक तार की होनी चाहिए, चाशनी गर्म होनी चाहिए, ज़्यादा गर्म भी ना हो मतलब। और बीच में अगर चाशनी ठंडी हो रही है तो उसको गर्म कर दें। तो देखिए मैंने चार बैच बना लिए हैं पीले वाले बूंदी। चार बैचेस में हमारी जो चाशनी है वो काफ़ी ज़्यादा सूख चुकी है। और हाँ, ऐसे उठा के इसको ऊपर साइड में रखते जाएं ताकि नीचे जो है चाशनी में थोड़ी सी जगह बनी रहे दूसरे बैच डालने के लिए, यानी कि जो बाकी के बैचेस हम बना रहे हैं ना, तो वो डालने के लिए थोड़ी सी इसमें जगह रहनी चाहिए ताकि हम इसी चाशनी में हम बाकी जो ये बैच बन रहा है जैसे आप देख ही रहे हो यहाँ पे, तो ये हम डाल सकें इसी में। देखिए मैंने इस डाल दिया इसमें। अब इसको भी अच्छे से हम डिप करेंगे इसी में, चाशनी अच्छे से इसके अंदर भर जानी चाहिए और चाशनी थोड़ा थोड़ा गर्म रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं गर्म रखना है। अब बीच में गैस के ऊपर इसको कढ़ाई को रखें और बीच बीच में हो सके तो गैस को जला दें, नहीं तो जो चाशनी है वो जमने लग जाती है ठंडी होके। तो देखिए अभी भी चाशनी है हमारे पास और बेसन भी बाकी है, तो करीब छः सात बैच बन जाते हैं तीन किलो बेसन में। और हाँ, ये देखिए मैंने केवड़ा एसेंस है मेरे पास, इसमें डाला जाता है, लेकिन केवड़ा मैंने इसलिए नहीं डाला, gulab jamun में ऑलरेडी रोज़ वाला गुलाब वाला एसेंस डाला हुआ है, इसलिए नहीं डाल रहा हूँ मैं। आप कोई भी एसेंस डाल सकते हो, केवड़ा वाटर भी डाल सकते हो, केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हो और रोज़ वाला भी डाल सकते हो। इसमें gulab jamun वाला रोज़ वाला डाला हुआ है इसलिए मैंने नहीं डाला। और हाँ, अब ये बिल्कुल रेडी है, सारे बैचेस हो चुके हैं। तो जो चाशनी बीच में बची है इसको साथ में ही मिक्स कर देंगे तो और ये बिल्कुल चाशनी इसी में सूख जाएगी, बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे।
अब तीनों कलर इसी में मिक्स कर लेंगे। तीनों कलर मिक्स करने के बाद इनको थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है, बस ज़्यादा नहीं, थोड़ी देर के लिए, बस 10 से 15 मिनट के लिए। 10 से 15 मिनट के बाद छोड़ेंगे और उसके बाद इसको हम निकाल लेंगे। निकाल के हम इसके लड्डू वगैरह जो भी है, ऐसे ही अगर खाना चाहो तो ऐसे ही खा सकते हो। देखिए मैंने निकाल लिया है। अब इसमें हम जो मगज़ डाल देते हैं, तो मगज़ वगैरह आपके लिए ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहो तो डाल सकते हो, जो भी आप इसमें डालना चाहो वो डाल सकते हो। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से फैला दिया ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। और ठंडे होने के बाद, मतलब ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना इसको, क्योंकि ये फिर गोल नहीं होगा। मोटी मोटी बूंदी होती है ना, तो ये जल्दी गोल नहीं होते हैं। अब इनको मैं गोल करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन अभी ज़्यादा ठंडा नहीं है, इसीलिए गोल हो जाएगा। गरम गरम ही करेंगे, अगर गरम गरम ही इसको गोल करेंगे तो ये हो जाएगा। तो देखिए बिल्कुल लड्डू जैसे बन गए ना बिल्कुल। और ऐसे ही सेम हम अपने डिस्प्ले काउंटर वाली जो ट्रे है हमारी, उसी में हम लगाते जाएंगे ऐसे सारे, और बाकी जो एक्स्ट्रा बचेगा वो हम बड़ी वाली ट्रे में रख देंगे। तो सेम ऐसे ही आपने बना लेना है बिल्कुल। अब ये रेडी है। तो देखिए हमने सारे बना के रेडी कर लिए हैं और बहुत ही बढ़िया लगते हैं, बहुत ही खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो ये तो हमारी डिस्प्ले काउंटर में जो लगेगी वो ट्रे है, और जो बड़ी वाली ट्रे है वो हम अंदर कारखाने में रखेंगे वो है। तो देखिए बिल्कुल अब ये मतलब सूख चुके हैं, अब ये टूटेंगे नहीं। अब इनको ऊपर नीचे कैसे भी रख सकते हैं, अब ये नहीं टूटेंगे, थोड़ा सा दस मिनट में सूख जाते हैं। तो चलिए चलते हैं डिस्प्ले काउंटर में इसको लगा देते हैं। तो ये है हमारा डिस्प्ले काउंटर, जैसा कि आपको दिख ही रहा है। आपको दिखा है मैंने लड्डू कहाँ लगाए, ये देखिए ये कोने में सबसे ऊपर पड़ा है बेचारा अकेले। तो ये देखिए अब ऐसे ही सारी जो सारी रेसिपीज़ आप देख रहे हो, सभी की रेसिपी है जो अपलोड है मेरे चैनल पे, आप देख सकते हो। Thank you so much.
तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much.